बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। Welcome to my channel Stitching Craft. आज मैं आपको बहुत ही खूबसूरत पांचे का डिज़ाइन दिखाऊंगी। ये देखें, सबसे पहले हमने 5 इंच की स्ट्रिप्स काटनी है, जितना आपके हमें पांचे की इस तरह पांचे की चौड़ाई के लिए हमें ये स्ट्रिप काटनी है। 5 इंच चौड़ाई और 9 इंच लेंथ में पांचा हम बनाएंगे। इसके अलावा ये देखें, मैंने इतनी चौड़ी 2 इंच चौड़ी हमने स्ट्रिप्स निकाली हैं। ये स्ट्रिप्स हमने कम से कम 3 मीटर लेंथ जितनी निकालनी है। ये हमें काफ़ी सारी चाहिए। मैंने इसको प्रेस करके ऐसे कर लिया है। ये देखें, 1 इंच के बराबर प्रेस कर लिया है फोल्ड करके। अब हम इसकी पीसेस निकालेंगे और ये पीसेस हम यहाँ पे फिट करेंगे। ये देखें, इस तरह हम पीसेस बनाएंगे। पीसेस हम 3 इंच की बनाते जाएंगे। ये देखें, इस तरह इस साइज़ में हम काफ़ी सारे पीसेस निकालेंगे। 3 मीटर के स्ट्रिप से हमारे दोनों पांचे आसानी से रेडी हो जाएंगे। ये देखें, हमने काफ़ी सारे पीसेस निकाल लिए हैं। अब हम इस पांचे को हार्ड नेट के ऊपर इस तरह फिट करेंगे। अगर आपके पास हार्ड नेट नहीं है तो आप नीचे बुकरम, पेपर बुकरम भी लगा सकते हैं। इस तरह एक ही साइज़ के cutting करने के बाद हम इसको यहाँ रखेंगे सेंटर के निशान पर। देखें, इस तरीके से ये नोक इसकी बिल्कुल कोने के ऊपर आनी चाहिए, सेंटर के निशान के ऊपर नोक आएगी। ये देखें, इस तरीके से दूसरा पीस उठाकर हम इसके बिल्कुल बराबर में ही, ताकि ये हमारी जो नोक है ये सेंटर के निशान के ऊपर बने। ये देखें, 2 पीसेस मैंने लगा लिए हैं इस तरह।
इसके कोने के ऊपर मशीन को रोकने के बाद दूसरा पीस इसके ऊपर इस तरह रखेंगे कि ताकि पिछली सिलाई नज़र ना आए। ये देखें, इस तरह प्रेस किए हुए सेंटर के निशान पर ही सारे कोने फिक्स करते जाएं। ये देखें व्यूअर्स, मैंने एक साइड पांचे की रेडी कर लिया है। देखें, एक्स्ट्रा कपड़ा हम काट कर इसको बराबर कर लेंगे, इस तरह नीट कर लेंगे। उसके बाद हम trouser के साथ इसको अटैच करेंगे। देखें इस तरह पहले पैंचे का एंड करेंगे।
देखिए इस तरह ये साइड हम trouser के साथ अटैच करेंगे और इनके सेंटर में बीड्स लगाते जाएंगे, फिर हमारा trouser रेडी हो जाएगा। ये देखें इस तरीके से लगाएं कि पिछली स्ट्रिप की सिलाई के ऊपर अगली स्ट्रिप आ जाए इस तरह। ये देखें इस तरह सेंटर का कोना बनता जाए जहां हमने बीड्स लगाने हैं।